तो फैनली दोस्तो रणबीर कफूर के फैंस के लिए ये साल काफी दमदार और धमाकेदार साल साबित होने वाला है क्योंकि दोस्तो इस साल उनकी दो मच अवेटेट फिल्म शम्शेरा और ब्रहमास्टर एडियन बॉक्स आफिस पर रिलिस होने वाली है जहां एक तरब दोस्तो ब्रहमास्टर का अब तक का सबसे बैश और ब्रुटुफल सॉंग केसरिया को आज रिलिस कर दिया गया है तो वहीं दोस्तो उनकी मच अवेटेट फिल्म शम्शेरा की आज एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है और इस एडवांस में दोस्तो इ इंडियन बॉक्स आफिस पर अभी तक कितने करोड की कमाई कर ली है ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं साथी साथ बात करने वाले हैं इस फिल्म के फर्स्ट डे बॉक्स आफिस प्रडिक्शन के बारे में तो वीडियो को लाश्टर तक जरूर देखेगा अगर आप शमशेरा से जुड़ी सभी वड़ी अपडेट्स चाहते हैं और बॉल्यूट के बाबा संजय दत और रणबीर कपूर के डाहाट फैन से तो चलिए शुरुवात करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आपसे भी जानते हैं कि इंडिया के सबसे बड़े बैनर यानि कि यश्राज द्वारा प्रोडूस की गई है समशेरा जिसके लीड में आपको रणबीर कपूर, संजय दत और वानी कपूर नजर आने वाली है करन मलोतरा के डायक्शन में बनने वाली इस फिल्म का बजट लगबग 1500 करोड रुपे बताया जा रहा है जिसे की इंडियान बॉक्स आफिस पर इस 22 जुलाई को हिंदी, तामिल और तेलगु में रिलिस किया जाना है इस फिल्म के टीजर और इस फिल्म के ट्रेलर को ओडियंस की तरफ से आउस्टेंडिंग रेस्पोंस मिला था तो वही दोस्तों इस फिल्म के गाने भी ओडियंस को पसंद आये थे अब फाइनली चले दोस्तों आपको की शमशेरा की अभी तक की जो एडवांस है वो टोटल एक करोड रुपे के आखड़े को पार कर चुकी है जिसमें दोस्तों रणबीर कपूर की इस फिल्म के लिए हिंदी ओडियंस ने एक करोड रुपे की टिकेट बुक कर ली है साथी साथ दोस्तो तो तेलगू में इस फिल्म की जो टिकेट से वो एक लाक रुपे के आखड़े को पार कर चुकी है तामिल में दोस्तों इस फिल्म को लेकर कुछ खास क्रेज नहीं है लेकिन वहाँ भी इस फिल्म के जो टिकेट से वो लगबग 20,000 के आखड़े को पार कर चुके है ऐसे मे दोस्तों ये फिल्म अपनी पहले ही दिन की एडवांस में एक करोड एक लाग बीस हजार रुपे कमा चुकी है जो कि एक तरह से काफी अच्छा रेस्पॉंस है इस फिल्म की रिलीज में दोस्तों अभी पांच दिनों का समय बचा हुआ है और ये फिल्म अपने रिलीज के पहले तक इंडियन बॉक्स आफिस पर लगबग 12-15 करोड रुपे की एडवांस आसानी से लेने वाली है बता दे चले दोस्तों आपको की शमशेरा पिरेड एक्षन ड्रामा फिल्म में है और इस फिल्म में आपको एक्षन के साथ साथ संजु बाबा का विलन्स आउतार देखने को मिलने वाला है दोस्तों ये फिल्म अइडियन बॉक्स आफिस पर अपने पहले दिन लगबग 1820 करोड या फिर 22 करोड रुपे के आखड़े को भी पार कर सकती है वहीं दोस्तों इस फिल्म को अगर अच्छे रुवीज मिलते हैं तो ये फिल्म में इस साथ रुलिज होने वाली बॉल्यूट की पहली 200 करोड फिल्म भी बन सकती है आपको दोस्तों क्या लगता है शमशेरा इंडियन बॉक्स आफिस पर अपने पहले दिन कितने करोड की ओपनिंग लेगी हमें अपने राय कमेंट करना बिल्कुल ना भुलिएगा और दोस्तों प्शमशेरा से जुड़ी डेली बॉक्स आफिस अपडेट्स के लिए आपके अपने चेनल रिव्यू बाजार को सब्सक्राइब जरू कीजेगा धनिवाज जेहिं जे भारत